नमस्कार दोस्तों, और मेरे चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज मैं वीडियो बना रही हूँ सोल की जर्नी की सीरीज़ में, और ये वीडियो आइडियली मैं थोड़े टाइम के बाद बनाना चाह रही थी क्योंकि ये वीडियो बहुत अलग होगी जो आप ऑलरेडी बहुत सारी जगहों पे देखेंगे या सुनेंगे, आपने आज तक सीखा होगा या सुना होगा या समझा होगा। और ये वीडियो कम्प्लीटली बेस्ड है कि मुझे क्या आ, मुझे क्या मैसेजेस आ रहे हैं, मेरे गाइड्स एंजल्स मुझे किस तरह से गाइड कर रहे हैं, या आ, मेरा क्या डाउनलोड है, मुझे किस तरह से लाइफ के बारे में बताया जा रहा है, आ, जो भी आप सोर्स बोलो, भगवान बोलो, गाइड्स बोलो, एंजल्स बोलो, उनके द्वारा, तो उसके बेस पे मैं ये वीडियो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आज की वीडियो है कर्मा के बारे में। आज की वीडियो है कर्म वाकई में है, ये मिथ है, ये सच है, या आपके कर्म जो पिछले जन्मों के हैं वो वाकई में आपको इम्पैक्ट करते हैं, कितना इम्पैक्ट करते हैं, कैसे इम्पैक्ट करते हैं, कहाँ से आते हैं, और ये थियरी क्यों बनी है कर्मा की। तो पार्शियली कुछ चीज़ें आज की वीडियो में कवर होंगी और कुछ चीज़ें फिर नेक्स्ट वीडियो में हम कवर करेंगे आपके क्वेश्चंस के बेस पे भी। तो सबसे पहले तो बात करते हैं कर्म। कर्म क्या है? तो आ, कर्म बोलते हैं कि कर्म प्रधान, हमारी ज़िंदगी जो है वो कर्म प्रधान है। तो जो भी हम कर्म करते हैं उसका हमें फल मिलता है। पार्शियली सच है कि जो हम कर्म करते हैं उसका हमें फल मिलता है, पूरी तरह सच नहीं है। पूरी तरह सच इसलिए नहीं है क्योंकि आ, बेसिकली अगर किसी की ज़िंदगी ख़राब, मुश्किलों भरी है, किसी की ज़िंदगी में ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ रही हैं, या किसी की ज़िंदगी में रिलेशनशिप सही नहीं चल रहे हैं, मनी सिचुएशन सही नहीं चल रही है, तो उसको सबसे ज़्यादा आसान चीज़ जो है वो बोलना है कि आपने पिछले जन्म में बुरे कर्म किए थे जिनका फल आपको मिल रहा है। या वो अपने आप को बहुत आसानी से बोल देते हैं कि आपके मैंने पिछले जन्म में कुछ बुरे कर्म किए होंगे तभी मेरे साथ ऐसा हो रहा है। अब क्या हुआ, ये आपने अपने आप को एक स्टेटमेंट दे दी, अब इसके बाद आपको कोई एक्शन नहीं लेना है क्योंकि आपने पिछले जन्म पे ब्लेम लगा दिया, अब आप इस जन्म में कुछ कर तो सकते नहीं हो, आपने तो वो कर्म कर लिए हैं, तो फिर अभी क्या करना है, अभी उसी सिचुएशन में रहना है जिस सिचुएशन में आप हो। पर वो सच नहीं है, हम अपनी सिचुएशंस हमेशा हमेशा बदल सकते हैं। तो बेसिकली ये कर्म की थ्योरी और स्पेशली पिछले जन्मों के कर्म की थ्योरी ये कहाँ से आई है? आपने अपने घरों में, अपनी फैमिली में कोई ना कोई बेबी ग्रो होता हुआ देखा होगा, कोई ना कोई बच्चा बड़ा होता हुआ देखेगा देखा होगा। जब बच्चा गिरता है और किसी भी चीज़ से उसको लगती है तो हम यूजुअली ये टेंडेंसी है, हम उस चीज़ को मारते हैं, हम उस चीज़ को बच्चे के सामने मारते हैं और बोलते हैं हट इसने गलत किया, अरे इसने आपको चोट लगा दी। हम क्या सिखा रहे हैं बच्चे को? बहुत छोटी बात है, लेकिन हम क्या सिखा रहे हैं बच्चे को? हम सिखा रहे हैं अपनी गलती का ब्लेम दूसरे पे लगाना। क्यों? क्योंकि वो अपनी गलती से गिरा, लेकिन हमने ब्लेम किसी और सड़क पे, लकड़ी पे, बक्से पे, फ्लोर पे, किसी पे भी वो ब्लेम लगा दिया ताकि बच्चा रोना बंद कर दे या उसको बुरा ना लगे, तो हमने किसी और को उसके लिए मार दिया। और वो बहुत छोटी चीज़ है लेकिन वो उस बच्चे के अंदर बैठ गई, तो एक थ्योरी बन गई, एक माइंडसेट बन गया कि मेरी गलती जब भी होगी तो वो एक्चुअल में मेरे को जब भी तकलीफ होगी तो वो किसी और की गलती होगी, वो किसी और पे मुझे ब्लेम लगाना है। अभी इसी माइंडसेट के चलते कुछ तकलीफ़ें ऐसी हैं जिनका कोई लॉजिक नहीं है। तो अगर आपकी लाइफ में पैसा आता ही नहीं है, रहता ही नहीं है, रिलेशनशिप्स ख़राब हैं, हमेशा ही ख़राब रहते हैं, आप खुद बहुत अच्छे इंसान हो, आपके साथ बुरा ही होता है, अब अच्छे होने के बाद भी आपके साथ बुरा होता है, कोई लॉजिक नहीं मिलता है। लॉजिक नहीं मिलता है तो क्या होता है कि ब्लेम आसान है, मेरे पिछले जन्म में मैंने बुरे कर्म किए इसलिए मेरे को फल मिल रहा है, तो अब मैं इस बारे में कुछ नहीं कर सकती हूँ, मुझे ऐसी ज़िंदगी जीनी है। एब्सोल्युटली रॉन्ग, बिल्कुल गलत है ये। और आ, क्या होता है कर्मा? कर्मा आपके पिछले जन्मों का फल जो है वो नहीं है, पिछले जन्मों का फल नहीं है पार्शियली। क्यों? कर्मा कहाँ से आ रहा है? मैं आपको एक एग्जाम्पल भी दूंगी ये समझाने के लिए। तो क्या है, जब हमारे सोल ने अपनी ज़िंदगी चूज़ की, उसने अपनी ज़िंदगी की मुश्किलें चूज़ की, अपने ज़िंदगी के लोग चूज़ किए, अपनी ज़िंदगी की सिचुएशंस चूज़ की, सब कुछ हमारे सोल ने अपनी चॉइस से, अपनी मर्जी से जो है वो डिसाइड किया। अब उसने एक पाथ डिसाइड किया और एक मंजिल डिसाइड की, ये कि उसका लेसन क्या है, उसको क्या सीखना है इस जन्म में। तो एक पाथ और एक मंजिल। अब जब सोल वर्ल्ड से हम ह्यूमन वर्ल्ड में आते हैं, सब कुछ भूल जाता है कि हम क्या डिसाइड करके आए हैं, हमें क्या करना है। अभी ज़रूरी नहीं है कि हम उसी पाथ पे चल के सीधा उस मंजिल पे पहुंच जाएं। तो बीच में अगर हम अपने पाथ से अलग जा रहे हैं कहीं और, तो सोल को बीच में भी डिसाइड करना है ना कि कैसे वो पाथ पे वापस लेके आएगी, क्योंकि अल्टीमेट लेसन, अल्टीमेट ज़रूरत या अल्टीमेट ट्रुथ क्या है, किस लिए वो आई है, सीखने के लिए। तो इसलिए उसने रास्ते में जब भी वो डाइवर्ट होगी तो उसने अपने लिए मुश्किलें रखी हैं, गलत तरह के लोग, बुरी situations, money problems, relationship problems, उसने अलग अलग तरह की मुश्किलें अपने लिए, health issues, physical health issues, अलग अलग तरह के मुश्किलें उसने अपने लिए क्रिएट की हैं कि जहाँ पे भी मैं डाइवर्ट होंगी मुझे ये मुश्किल मिलेगी, इस मुश्किल की वजह से मुझे और ज़्यादा स्ट्रेंथ लगानी पड़ेगी और ज़्यादा ज़ोर लगाना पड़ेगा। और जब भी चीज़ कोई आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ लगा के, बहुत ज़्यादा ज़ोर लगा के, बहुत ज़्यादा दिमाग लगा के सीखते हो, तो वो वो जो नीड है आपकी, वो जो लेसन है आपका बहुत स्ट्रांग होता है। आ, बोलते हैं कि जब कोई लेसन आप हार के दोबारा जीत होती है, उस जीत का वैल्यू जो है वो ज़्यादा होता है, देन सीधा ही जीत हो जाए। तो इसी तरह से तो वो मुश्किलें उसने अपने लिए डिसाइड की जब भी हम अपने पाथ से डाइवर्ट होंगे ताकि हम अपने गोल की तरफ जाएं। वही डाइवर्जन जो है वो आपका कर्मा है। तो जब आप अपने पाथ पे जा रहे हो लेकिन आप अपने पाथ से डाइवर्ट हो रहे हो, तो वो आप कर्म कर रहे हो, लेकिन वो गलत कर्म कर रहे हो। अभी गलत कर्म का मतलब ये नहीं है कि आप किसी का नुकसान कर रहे हो, क्योंकि आप बोलोगे हम में से बहुत लोग होंगे जो हम बहुत लोगों को देखते हैं जो बहुत ही अच्छे हैं, मतलब सबके साथ बहुत अच्छे हैं, लेकिन उनकी लाइफ फिर भी बहुत मुश्किलों से भरी है, क्योंकि उनकी लर्निंग है खुद से प्यार करना, वो नहीं करते हैं। उनकी लर्निंग है अपने आप में अंदर जाके झांकना, अपने आप को अवेकन करना, वो नहीं करते हैं।
जब वो नहीं करते हैं तो डिस्पाइट कि वो कितने अच्छे हों, उनकी ज़िंदगी मुश्किलों से भरी होती है। वो इसलिए नहीं कि उन्होंने पिछले जन्म में बुरे कर्म किए हैं, वो इसलिए क्योंकि वो अपने लेसन पे नहीं है। और हमारी ज़िंदगी आगे आगे जो बढ़ती जाती है, और पिछले जन्म का कनेक्शन कहाँ आता है? पिछले जन्म का कनेक्शन यहाँ आता है कि अगर आपने पिछले जन्म में अपना लेसन लर्न नहीं किया है, जो भी चीज़ें आपको सीखनी थी आपने डिस्पाइट ऑफ मुश्किलें, प्रॉब्लम्स या अच्छी चीज़ें या अच्छा पाथ या लोगों की गाइडेंस या गुरुज की गाइड्स की, एंजल्स की गाइडेंस, आपने वो सीखा नहीं। जब आपने वो नहीं सीखा तो इस जन्म में आप खुद, आपकी सोल अपने लिए एक मुश्किल रास्ता चूज करेगी। वहां पिछले जन्म के कर्म का जो इम्पैक्ट है वो आएगा मुश्किल रास्ते में। उसका मतलब ये नहीं है कि आप उसको चेंज नहीं कर सकते हो, आप उसको एब्सोल्युटली चेंज कर सकते हो अगर आप अपना लाइफ पर्पस जो है उसको समझो, आप अपने लाइफ लेसन को समझो और उसकी तरफ चलना शुरू हो। जब भी आप अपना लाइफ पर्पस समझोगे, अपना लाइफ लेसन समझोगे, उसकी तरफ चलना शुरू करोगे, आपकी सारी मुश्किलें धीरे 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 ख़त्म होना शुरू होंगी, चाहे वो आपकी फिजिकल, चाहे फाइनेंशियल, चाहे इमोशनल, चाहे स्पिरिचुअल हेल्थ हो, कोई भी एस्पेक्ट हो आपकी लाइफ का, वो बिल्कुल हील होना शुरू होगा जब आप अपने रास्ते पे चलना शुरू करोगे। तो इसलिए कर्मा जो है वो पार्शियली सच है, लेकिन उसको आप बदल सकते हो। इसीलिए आपको वो बर्डन लेके नहीं चलना है कि मैंने पिछले जन्म में बुरे कर्म किए इसलिए मुझे ये हो रहा है और इसलिए अब मैं इसके बारे में कुछ नहीं कर सकती हूँ। तो ये ज़रूर मैं आपके साथ शेयर करना चाह रही थी कि ये एक मिथ है जो हम लेके चलते हैं क्योंकि हमें ब्लेम दूसरों पे लगाने की आदत है। और ऐसा नहीं है कि हम बुरे कर्म करेंगे या कोई बुरा करेगा तो उसको उसका फल नहीं मिलेगा। और हम देखते हैं इस टाइम में बहुत से लोग बहुत बुरा कर रहे हैं लेकिन बहुत अच्छी ज़िंदगी जी रहे हैं, तो हमें लगता है कि बुरे करने का फल नहीं है। नहीं, ऐसा नहीं है, बुरे करने का भी फल है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि वो फल आपको या उस इंसान को इमीडिएटली दिखाई दे। क्यों? क्योंकि उसने अपने लिए वो डिफ़िकल्टीज, वो वो बुरा पाथ उसने अपने लिए खुद डिसाइड किया है कि मैं अट्रैक्ट हूँ बुरे से बुरे से बुरे की तरफ, ताकि उस मुश्किल से निकल के मैं अच्छा करना सीखूं। तो एज अ सोल जब उस मुश्किल से निकल के वो अच्छा करना नहीं सीखेगा तो जब वो अपना अगला जन्म लेगा तो वो अपने लिए ऐसा जन्म लेगा जहाँ पे वो सारी बुरी चीज़ें उसके साथ होंगी, ताकि वो उस तरह से सीखे। तो इसलिए जो कर्मा है वो बहुत डिफरेंट कॉन्सेप्ट है देन जो हम उसको समझते हैं और जैसे हम उसको ब्लेम करते हैं। तो किसी को भी अपने कर्म को, अपनी किस्मत को कभी भी ब्लेम मत कीजिए। कुछ भी ऐसा नहीं है जिसका आपको ब्लेम लेना है या ब्लेम करना है। और कभी भी ये मत सोचिए कि आप अपनी ज़िंदगी बदल नहीं सकते। आप एब्सोल्युटली अपनी ज़िंदगी बदल सकते हो जिस दिन आप चाहो। आपको सिर्फ देखना है कि आपका लेसन क्या है, लर्न करना है और उस लेसन पे आगे बढ़ोगे तो आप ऑटोमेटिकली आगे बढ़ोगे। इसका एग्जाम्पल जो है वो ऐसा हो सकता है जैसे हम डिग्री के लिए कॉलेज जाते हैं या पढ़ाई के लिए स्कूल जाते हैं। अब हमारा स्कूल में एडमिशन हुआ, हमने एडमिशन लिया, अब हमारा अल्टीमेट एम क्या है? उस डिग्री को पाना। जब तक हम पढ़ाई करेंगे, अच्छे से पढ़ाई करेंगे, हम बहुत अच्छे से उस डिग्री को पाएंगे, फर्स्ट आएंगे, सब हमारी तारीफ करेंगे, सब अच्छा होगा। लेकिन क्या होगा जब हम रास्ते में आते आते डाइवर्ट हो गए, पार्टी, फ्रेंड्स, मस्ती, पढ़ाई भूल गए। अभी क्या हुआ, हमने अपना कर्मा, ये कर्म है कि हमने अपना कर्म जो है वो दूसरी तरफ मोड़ दिया। ऐसा नहीं है कि हम वापस नहीं जा सकते, हम एब्सोल्युटली वापस जा सकते हैं। वो हमारे पिछले जन्म का कर्म नहीं है जिसके कारण हम खराब हो गए, गंदे हो गए, नहीं, वो हमारी लर्निंग है। तो अगर हम उस तरफ उस पाथ पे चले गए तो हमें अल्टीमेटली एंड में बहुत ज़्यादा पढ़ना पड़ेगा या हम फेल हो जाएंगे और दोबारा वो साइकिल जो है वो पूरा करना पड़ेगा। और जब हम दोबारा वो साइकिल पूरा करेंगे तो उस इंस्टीट्यूट में, उस कॉलेज में, उस स्कूल में सबको पता होगा कि मैं एक बुरी स्टूडेंट हूँ, मैं एक ख़राब स्टूडेंट हूँ, मेरे साथ बिहेवियर भी वैसा ही होगा। तो ये आपकी कार्मिक साइकिल है। और ये क्यों है? क्योंकि आपने खुद ये चूज़ किया है, आपकी सोल ने, आपने खुद ही अपने लिए चूज़ किया है, क्योंकि आप अपने पाथ से डाइवर्ट हुए हो। लेकिन अगर जब मैं अगली बार उस स्कूल में आऊँगी और मैं उसमें पढ़ना शुरू करूँगी और मैं बहुत अच्छे से मन लगा के पढ़ूंगी, तो सारे टीचर का माइंडसेट, सारे लोगों का माइंडसेट, सारे साथ के स्टूडेंट्स का माइंडसेट मेरे लिए चेंज हो जाएगा। और मैं, हो सकता है वही स्टूडेंट जो फेल हुआ, वही स्टूडेंट बहुत अच्छे मार्क्स से पास हो जाए, डिग्री ले और सब उसकी प्रेज करे। तो हाथ में किसके है? हाथ में हमारे है उसको चेंज करना। मैंने अपना पर्पस फिगर आउट किया, एक बार मैं फेल हुई, लेकिन दूसरी बार मैंने अपना पर्पस फिगर आउट किया और मैं अपने पाथ पे चली। स्ट्रगल ज़्यादा थी, मुश्किल ज़्यादा थी, लेकिन अल्टीमेटली रिजल्ट जो है वो हैप्पीनेस है। तो ये कर्मा की थियोरी है। और प्लीज़ अब आप अपने कर्मा को, अपने पास्ट को, अपने पिछले बर्थ्स को ब्लेम करना छोड़िए और समझिए कि आपकी लाइफ की बागडोर आपके हाथ में है, आप उसको चेंज कर सकते हो। जाने से पहले मैं आपको एक कार्ड ज़रूर देना चाहती हूँ और इसके लिए मैंने सी क्या आया, पहला कार्ड आया है फ्रीडम, दूसरा कार्ड आया है honesty. What a beautiful card, मतलब इन्होंने ना बहुत अच्छे से बता दिया क्या मैनिफेस्टेशन। पहला कार्ड आया है freedom, the the unicorn, let the unicorn set you free, है ना। तो आपके पास फ्रीडम है, आपके पास आपका कर्मा आपको फ्री छोड़ता है कि आपको क्या करना है, आपकी लाइफ आपको फ्री छोड़ती है आपको क्या करना है। जो चॉइसेस आप करते हो उस पर आपका कर्म होता है। अगर आप ऑनेस्ट रहोगे अपने अपने लाइफ पाथ के साथ, अपने पर्पस के साथ, तो आप मैनिफेस्ट करोगे और जब आप मैनिफेस्ट करोगे तो आप एक्चुअल में अपने अपनी लाइफ के लिए बहुत अच्छी चीज़ें, बहुत बड़ी चीज़ें जो है वो कर सकते हो। तो कर्मा की थ्योरी यही है, ये आपकी मैनिफेस्टेशन है खुद की, किसी और की नहीं है। आप फ्री हो क्या मैनिफेस्ट करना चाहते हो, आप टोटली फ्री हो आप क्या मैनिफेस्ट करना चाहते हो और आपको वही मैनिफेस्ट करना है। तो ये आपकी अपनी थियोरी है, आपका अपना फ्रीडम है, आपकी अपनी ऑनेस्टी है और उसके उस वही कर्मा है। तो I hope कि ये वीडियो आपको हेल्प करे और जितने ज़्यादा लोगों के साथ आप ये वीडियो शेयर कर सकते हो उतना बहुत उतना ही मैं आपका धन्यवाद दूंगी, उतना ही अच्छा होगा, क्योंकि बहुत सारे लोगों के माइंड में ये कर्मा को लेकर एक एक नेगेटिव थिंकिंग, गलत विचार, गलत थॉट्स है और मैं चाहती हूँ कि ये चेंज हो। मुझे लगता है एंजल्स गाइड्स चाहते हैं, यूनिवर्स चाहता है कि ये चेंज हो। अब टाइम है जब ट्वेंटी ट्वेंटी में सब कुछ रिन्यू हो रहा है, ट्वेंटी ट्वेंटी खत्म हो रहा है, ट्वेंटी वन शुरू हो रहा है, कुछ साल रिन्यूअल के हैं, तो सबको हमें अपनी थॉट जो है वो चेंज करनी ज़रूरी है। तो हेल्प कीजिए उसको करने में, जितने ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करेंगे उतनी ज़्यादा आप हेल्प करेंगे ये चीज़ जो है उसको मैनिफेस्ट करने में, आगे बढ़ाने में। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर नहीं किया है, और मैं आपके साथ मिलूंगी अगली वीडियोज़ के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। Thank you so much, bye bye.